नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसे हनुमान भक्त की कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसने अपनी भक्ति के कारण अपने ही पुत्र को कर दिया था अग्नि के हवाले। आज भौम प्रदोष व्रत है। मंगलवार के दिन आने वाले प्रदोष व्रत को मंगल प्रदोष या भौम प्रदोष कहते हैं। किसी गांव में एक बूढ़ी औरत रहती थी। उसके एक ही पुत्र था। वह बुढ़िया हनुमान जी की परम भक्त थी। वह प्रत्येक मंगलवार को नियम पूर्वक हनुमान जी का व्रत रखकर उनकी आराधना करती थी। हनुमान जी उस बूढ़ी औरत की आराधना से बेहद प्रसन्न थे। हनुमान जी ने सोचा कि क्यों न आज अपने इस भक्त की श्रद्धा की परीक्षा ली जाए। हनुमान जी ने उसकी श्रद्धा की परीक्षा लेने की सोची। हनुमान जी ने साधु का भेष धारण किया और उस बूढ़ी औरत के घर गए और दरवाजे से पुकारने लगे, है कोई हनुमान भक्त जो हमारी इच्छा पूरी करे। जब उस बूढ़ी औरत ने यह पुकार सुनी तो वह बाहर आई और हनुमान जी से बोली, क्या आज्ञा है महाराज? तब हनुमान जी के रूप में वो साधु बोले, माई मैं भूखा हूँ, भोजन करूंगा, तू थोड़ी जमीन लीप दे। तब वह बूढ़ी औरत दुविधा में पड़ गई। अंततः उस बूढ़ी औरत ने हाथ जोड़कर कहा, महाराज, लीपने और मिट्टी खोदने के अतिरिक्त आप कोई और दूसरी आज्ञा दें, मैं उसे अवश्य पूरी करूंगी। तब उस साधु ने कहा कि और तुमने मेरे कहना नहीं माना तो? तो उस बूढ़ी औरत ने कहा कि महाराज, मैं आपको वचन देती हूँ, आप जो भी कहेंगे मैं अवश्य करूंगी। तब साधु ने तीन बार उस बूढ़ी औरत से प्रतिज्ञा कराने के बाद कहा कि ठीक है, तो तू अपने बेटे को बुला। उस बूढ़ी औरत ने कहा, क्यों महाराज? तब साधु रूपी हनुमान जी ने कहा, मैं उसकी पीठ पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा। यह सुनकर वह बूढ़ी औरत घबरा गई, परंतु उसने हनुमान रूपी साधु को वचन दिया था और वह प्रतिज्ञाबद्ध थी। तो उसने अपने पुत्र को बुलाया और अपने पुत्र को उस साधु के सपुर्द कर दिया। वेशधारी साधु हनुमान जी ने उस बूढ़ी औरत के हाथों से ही उसके पुत्र को पेट के बल लिटवाया और उसकी पीठ पर आग जलवाई। आग जलाकर दुखी मन से वह बूढ़ी औरत अपने घर चली गई। इधर भोजन बनाकर साधु रूपी हनुमान जी ने उस बूढ़ी औरत को उसके घर से बुलाया।
और उस बूढ़ी औरत से कहा कि माई, भोजन तैयार है, अब तुम अपने पुत्र को पुकारो ताकि वह भी आकर भोग लगा ले। इस पर वह बूढ़ी औरत बोली कि उसका नाम लेकर मुझे और कष्ट मत पहुंचाओ, मैं वैसे ही बहुत दुखी हूँ, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? लेकिन वह साधु महाराज नहीं माने और उन्होंने बार बार उस बूढ़ी औरत से कहा कि तुम अपने पुत्र को आवाज तो लगाओ। तब हार मानकर उस बूढ़ी औरत ने अपने पुत्र को आवाज लगाई। आवाज सुनकर उसका पुत्र वहां आ गया। अपने पुत्र को जीवित देख उस बूढ़ी औरत को बहुत आश्चर्य हुआ और वह उन साधु के चरणों में गिर पड़ी। तब हनुमान जी अपने वास्तविक रूप में प्रकट हुए और उन्होंने उस बूढ़ी औरत को आशीर्वाद दिया। तो हे हनुमान जी, आपने जिस प्रकार अपने इस भक्त पर कृपा की, वैसे ही अपने सभी भक्तों पर अपनी कृपा हमेशा बनाए रखना। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।